Hello student, welcome to Swati's classes. आज हम देखेंगे फिफ्थ स्टैंडर्ड का English unit number three, lesson number twenty three, write your own poem. Lesson को स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस चैनल पे आपको फिफ्थ स्टैंडर्ड के English, E V S one, E V S two और मैथ्स की भी वीडियो मिलेंगी। तो चलिए लेसन को स्टार्ट करते हैं। लेसन में आपको दिया क्या है कि Write your own Poem. आपको अपनी खुद की अगर पोएम लिखनी है तो आपको क्या-क्या करना है ये इस लेसन में हमें दिया है। Write a set of rhyming words, make a sentence or meaningful phrases in which the rhyming words appear at the end. तो आपको पता है कि जब भी हम पोएम रीड करते हैं, पोएम देखते हैं, तो हमें क्या दिखता है उसमें? राइमिंग वर्ड्स। तो राइमिंग वर्ड्स क्या होते हैं कि जो दो वर्ड्स जिनका साउंड सेम होता है, जैसे कि यहाँ पे आपको दिया है साइड में लाइट एंड नाइट, तो दो वर्ड्स में आपको साउंड सेम दिख रहा है, light night. Then mountain fountain. तो ऐसे जो वर्ड्स होते हैं राइमिंग वर्ड्स, ये आपको पहले बनाने होंगे। उसके बाद मीनिंगफुल सेंटेंस को आपको लिखना होगा and the rhyming words appear at the end. तो पोएम में आपने अगर ऑब्जर्व किया होगा तो आपको ये समझ में आएगा कि हमेशा जो राइमिंग वर्ड्स होते हैं ये कहाँ पे आते हैं? सेंटेंस के एंड में, लास्ट में आते हैं। Arrange the sentences और phrases in the form of a poem. और उसके बाद जब आपके पास राइमिंग वर्ड्स आ जाएंगे, मीनिंगफुल सेंटेंसेस आ जाएंगे, उसमें आपको क्या करना है, राइमिंग वर्ड्स एंड में लिखने हैं और बाद में ये सेंटेंस को अरेंज करना है एक के बाद एक। इस तरीके से आप पोएम लिख सकते हो। Then second चीज़ आपको दी है यहाँ पे, think of something that you like very much. आपको जो चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है उसके बारे में आपको सोचना है। Describe it in as much detail as you can. और आपको डिस्क्राइब करना है जितना आपको पॉसिबल हो सके उसको डिटेल में आपको डिस्क्राइब करना है। Stressing the part you like best. और आपको जो पार्ट अच्छा लगता है उस चीज़ के बारे में उसको आप स्ट्रेस करेंगे और ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे। Make use of suitable adjectives, adverbs and और कंपैरिजन्स। और आपको क्या करना है यहाँ पे सुटेबल जो एडजेक्टिव्स एडवर्ब्स हो गए उनको यूज़ करना है और फिर कंपैरिजन करना है। Arrange the lines one below the other in the form of a poem. और उसके बाद पोएम जैसे हम लिखते हैं उस तरीके से लाइंस को आपको अरेंज करना है। जैसे थिंग्स क्या होगी, यहाँ पे दिया है आपको कि ये जो बॉय है किसके बारे में थिंक कर रहा है कि यहाँ पे रैबिट दिया है, तो रैबिट के बारे में क्या आ सकता है, as white as a snow, hop, leap, इस तरीके के वर्ड्स, या फिर जो भी आपको लगता है कैट है, डॉग है, उसके बारे में आपको क्या सोचना है, तो उनके बारे में जो भी वर्ड्स होते हैं, एडजेक्टिव, एडवर्ब्स, वो कैसे है, कैसे दिखते हैं, इस तरीके के वर्ड्स आप क्या कर सकते हो, वहाँ पे पोएम में लिख सकते हो।
Then third आपको दिया है यहाँ पे observe things in your surrounding carefully, write short but good description of what you see, hear, smell, feel etcetera. आपको क्या करना है कि आपके सराउंडिंग में जो भी चीज़ें हैं उसको केयरफुली ऑब्जर्व करना है और उनके बारे में शॉर्ट पोएम देखिए, शॉर्ट ही होती है, दो दो पेज की पोएम होती है कि आपको नहीं, सिर्फ सात आठ ऐसे लाइंस की पोएम होती है। तो आपको शॉर्ट बट गुड डिस्क्रिप्शन लिखना है किसी भी चीज़ के बारे में, जैसे आपने क्या देखा, क्या सुना, उसके बारे में कोई स्मेल फील क्या है उस चीज़ के बारे में वो लिखना होगा। Arrange your observation in short lines, written one below the other in the form of a poem. और ये सब जब ऑब्जर्वेशन आपका हो जाएगा, उन लाइंस को आपको अरेंज करना है एक के बाद एक। तो यहाँ पे आपको पिक्चर में दिया क्या है कि एक गर्ल है जिसने यहाँ पे सराउंडिंग में अपने क्या-क्या होता है, तो जैसे कि यहाँ पे फ्लावर दिया है तो फ्लावर के बारे में उसने क्या किया है, डिस्क्राइब किया है कि कूल ब्रीज, उसके बाद ब्राइट कलर की फ्लावर का कलर कैसे दिख रहा है, मुझे ब्राइट कलर दिख रहा है, फ्लावर्स क्या होते हैं, ब्लूम होते हैं, देन उनका फ्रेगरेंस किस तरीके का है। इस तरीके से आप फ्लावर लो या फिर को, कोई भी अदर चीज़ भी ले सकते हो। कोई फ्लावर दिया है, जैसे कि यहाँ पे सनफ्लावर है तो आपको रोज़ फ्लावर पसंद है तो रोज़ फ्लावर के बारे में लिखिए, और उस तरीके से आप क्या कर सकते हो, एक पोएम अपना खुद का बना सकते हो। नेक्स्ट दिया है आपको how do you feel when you are very happy और वेरी एंग्री और वेरी सैड। जब आप बहुत ज़्यादा हैप्पी होते हो, खुश होते हो, या फिर आपको गुस्सा आता है, या फिर आप दुखी होते हो। What do you say to yourself on this occasion. और जब ये चीज़ें होती हैं आपके साथ कि आप दुखी हो तो फिर आप खुद को क्या बोलते हो, आप एंग्री हो, सैड हो, उस टाइम आपको क्या लगता है, आप क्या फील करते हो। Try to write it down and arrange it in the form of poem. और यही चीज़ें जो आपको लगती है उसको आपको पोएम के लाइंस हम जैसे लिखते हैं वैसे लिखना है। जैसे कि यहाँ पे आपको दिया है कि वाई, तो why you are happy, why you are angry, ये आपको लिखना है। How could I, never will I, ऐसे लाइन, ऐसे वर्ड्स यूज़ करके आपको लाइंस कंप्लीट करनी है और बाद में इनको अरेंज करके एक के बाद एक लिखना है। तो देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे चार चीज़ें आपको दी गई है कि किस तरीके से आप अपनी पोएम लिख सकते हो। और यहाँ पे आप प्राइमिंग वर्ड्स यूज़ कर सकते हो, प्रेजेस यूज़ कर सकते हो, देन एडजेक्टिव और एडवर्ब्स डाल के यहाँ पे आप लिख सकते हो। देन जो भी चीज़ें आपको दिख रही है वो दिखने में कैसी है उनके बारे में जो भी डिस्क्रिप्शन आपको पता है वो आप लिख सकते हो। तो इस तरीके से आपकी खुद की पोएम रेडी हो जाएगी। तो ये आपको ज़रूर खुद घर पे ट्राई करना होगा, तो आपकी खुद की एक पोएम रेडी हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स, आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।